जैसा कि मैंने कहा कि इससे शायद बेहतरीन पिच हो नहीं सकता था बजट पेश करने के लिए, तो इसमें आपको क्या लगता है कौन से ऐसे ठोस ऐलान थे जो तत्काल लोगों को राहत पहुंचाए, खासतौर से मध्यम वर्ग, नौकरी पेशा लोगों को?
देखिए, गंभीर स्थितियों में बजट पेश हुआ। आज कोविड से निपटते निपटते आए थे और युद्ध हो गया यूक्रेन में। पूरे विश्व में बड़ा कमजोर अर्थव्यवस्था चल रही है, महँगाई का सभी लोग देशों में तकलीफ है। ऐसी परिस्थितियों में भारत ने अपनी अर्थव्यवस्था को भी बड़े अच्छी तरीके से संभाला है और आज पूरा विश्व इस बात की दाद देता है कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने पूरा इस कोविड का भी पीरियड और आज की बड़ी कमजोर अर्थव्यवस्था, अंतर्राष्ट्रीय स्थिति के बावजूद भारत एक ब्राइट स्पॉट है।
अंतर्राष्ट्रीय हालात
भारत एक अलग ही रास्ते पे चल निकला है और तेज गति से विकास कर रहा है। ऐसी परिस्थिति में मैं समझता हूं बड़ा ही बेहतरीन बजट जिसने समाज के हर वर्ग की चिंता की, चाहे युवा हो, महिला हो, अपने हुनर से काम करने वाले हमारे कारीगर हो, कामगार हो, किसान हो, मध्यम वर्ग हो, निवेशक हो, निर्यातक हो, एक प्रकार से एक बैलेंस्ड बजट फिस्कल कंसोलिडेशन भी करता है, अर्थव्यवस्था की आधारशिला को भी मजबूत करता है, साथ ही साथ सभी को नए अवसर देता है, नए मौके देता है।
पेश करने की कोशिश।
जो कमजोर रह गए, वंचित रहे, उनको भी विकास के अवसर खुल जाते हैं। और कितने सारे स्टेप्स इसमें ऐसे हैं जो अर्थव्यवस्था को मल्टीप्लायर इफेक्ट से ग्रोथ करेंगे।
मैं, मैं आप ही के जवाब से एक सवाल ले रहा हूं कि जिस अंतर्राष्ट्रीय हालात की बात आप करें उसका जिक्र एक दिन पहले आर्थिक सर्वे में किया गया। कहा गया कि अंतर्राष्ट्रीय हालात इतने अच्छे नहीं है कि एक्सपोर्ट के मोर्चे पे बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं रखी जाए। एक्सपोर्ट जहाँ पे सबसे ज़्यादा हम रोज, रोजगार देते हैं, तो लेकिन बजट में उस एक्सपोर्ट के फ्रंट पे कुछ ऐसी घोषणाएं नहीं की गई जो एक्सपोर्ट को सपोर्ट करे, इस विपरीत हालात में एक्सपोर्ट बढ़े, ये सुनिश्चित किया जा सके।
नहीं, एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए तो बहुत सारे स्टेप्स हैं इस बजट में। जैसे हमारा जो बजट है कॉमर्स और इंडस्ट्री का, उसको भी बढ़ाया गया है। इसी के साथ साथ देखिए, जब इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट होता है, आज 10 लाख करोड़ रुपए ऐतिहासिक इंफ्रास्ट्रक्चर में माननीय वित्त मंत्री ने दिए। जब तक वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं आता है, हम लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कम कैसे करेंगे? अच्छी पोर्ट की व्यवस्था हो, रेलवे फास्टर चले, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स बने, हमारे कंटेनर्स यहाँ पे बनने लगे, देश में अच्छी सड़कें हों, अच्छे हवाई अड्डे हों, इन सब चीज़ों से जो लॉजिस्टिक्स कॉस्ट में लाभ होता है, ये एक बहुत बड़ा लाभ है एक्सपोर्टर्स के लिए।
अप्रत्यक्ष तौर पर एक्सपोर्ट को इसको बढ़ावा।
इसी के साथ साथ ease of doing business, decriminalisation, single company identification number से सभी आपकी व्यवस्थाएं पूरी की जाएंगी।
पहले ज़माने में दस दस बारह बारह पंद्रह फॉर्म पोर्ट पे फाइल करने पड़ते थे, सबको सिंप्लीफाई करके।
अब उसको सिंप्लीफाई किया जाए। एक और चीज़ जो है सर, वो है कि रोजगार। सरकार की उन चुनिंदा स्कीम में से एक स्कीम थी पीएलआई स्कीम, जिसने रोजगार देने में काफ़ी ज़्यादा सफलता हासिल की और ऐसी स्कीम जिसमें निजी कंपनियों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। तो उम्मीद ये की जा रही थी कि उसका दायरा बढ़ाया जाएगा, लेबर इंटेंसिव सेक्टर को इसमें शामिल किया जाएगा, लेकिन ऐसी कुछ घोषणा हुई नहीं। क्या कुछ इसमें और
लक्ष्मण जी, पीएलआई स्कीम्स के लिए तो घोषणा माननीय वित्त मंत्री पिछले बजट में ही कर चुकी है।
नहीं? चौदह स्कीम अभी भी है, चौदह सेक्टर के लिए, कुछ और सेक्टर को
और एक नहीं, उन्होंने पूरा बजट निर्धारित कर दिया था, one lakh ninety seven thousand crore, semiconductor के लिए छिहत्तर हजार करोड़, वो तो निर्धारित कैबिनेट अप्रूव्ड अनाउंस्ड है। इसमें कुछ सेक्टर्स की गाइडलाइंस और स्कीम वो एक एक विभाग तैयार कर रहा है और वो तो कैबिनेट का निर्णय है। अब बजट से बजट में पर्याप्त मात्रा में जो पीएलआई स्कीम के अंतर्गत जो देना है लोगों को, उसके लिए पर्याप्त मात्रा में
उसको बजट से जरूरत नहीं, तो इसमें कुछ और सेक्टर शामिल करने की योजना है,
तो सेक्टर्स शामिल करने का तो एक ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज और जो बाद में कैबिनेट के पास वो पूरा उनके पास पावर है और अलग-अलग सेक्टर्स के ऊपर चर्चा चल रही है।
इस पर विचार चल रहा है।